Hello everyone, welcome to yummy recipes kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी टमाटर की बहुत ही टेस्टी चटनी की रेसिपी। ये चटनी बहुत ही मज़ेदार, थोड़ी खट्टी और थोड़ी तीखी होती है। इस चटनी को रोटी पराठा किसी के साथ भी आप इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये टमाटर की चटनी की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। इस चटनी को बनाने के लिए हम लेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम टमाटर लिए हैं। अब हम टमाटरों को कट करेंगे। तो पहले जो इसका ये ऊपर वाला हिस्सा होता है इसे कट कर देंगे और फिर इसे बीच में से कट करके इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। इस चटनी को बनाने के लिए टमाटर जो हैं वो बिल्कुल लाल लीजिएगा, क्योंकि जितने ज़्यादा टमाटर लाल होंगे, पके हुए होंगे, उतनी ही ज़्यादा टेस्टी हमारी चटनी बनकर तैयार होगी। अब देखिए, मैंने यहाँ पर सभी टमाटरों को कट कर लिया है। तो अब हम इन टमाटरों की चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए हम एक पैन में तीन से चार टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम इसमें आधा टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और आधा टीस्पून हम इसमें राई दाना ऐड करेंगे और एक टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। और अब इन सभी चीज़ों को पंद्रह से बीस सेकंड तक लो फ्लेम पर हम फ्राई कर लेंगे। इस स्टेज पर अगर आपके पास कड़ी पत्ता हो तो आप इसमें कड़ी पत्ता ज़रूर डालिएगा, क्योंकि कड़ी पत्ते का इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अगर आपके पास हो तो डालिएगा ज़रूर। तो पंद्रह से बीस सेकंड इन्हें फ्राई करने के बाद अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो सभी टमाटरों को कट की हुई साइड से पैन में रखेंगे। फ्रेंड्स, आपने टमाटर की चटनी तो बहुत बार बनाई होगी, एक बार आप इस तरह से टमाटर की चटनी बनाकर देखिएगा, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। और अगर आपने ये एक बार बना ली तो फिर आप बार बार इसे बनाना चाहेंगे, तो इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो सभी टमाटरों को पैन में रखने के बाद अब हम इसमें आधा टीस्पून नमक डालेंगे। नमक से जो है टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर दस से पंद्रह मिनट तक इन्हें पकाएंगे। पैन को बीच-बीच में एक दो बार चेक कर लेंगे, कहीं ऐसा ना हो कि टमाटर पैन में लग जाए। अब देखिए, टमाटरों को हमने दस से पंद्रह मिनट यहाँ पर पका लिया है। टमाटर बहुत अच्छी तरह से गल गए हैं। टमाटरों में काफ़ी सारा पानी अभी भी बाकी है। अब हम टमाटरों के छिलकों को इस तरह से निकाल देंगे। इस चटनी को बनाने के लिए बिल्कुल पके हुए लाल टमाटर का इस्तेमाल कीजिएगा। इससे क्या होगा कि टमाटर बहुत जल्दी गल भी जाएंगे और इनका छिलका भी बहुत ही आसानी के साथ निकल जाएगा। टमाटरों की स्किन को रिमूव करने के बाद अब हम टमाटरों को किसी चम्मच या स्पैचुला से अच्छी तरह से मैश कर देंगे और हम इसे मैश करते हुए इसे एक से दो मिनट तक भूनेंगे भी, जब तक इसका ऑयल जो है इसमें से सेपरेट नहीं हो जाता है तब तक हम इसे भूनते भी रहेंगे और मैश भी करते रहेंगे।
अब देखिए टमाटर जो है वो बहुत अच्छी तरह से मैश हो गए हैं, भुन गए हैं। इसमें जितना भी पानी था वो सब ड्राई हो गया है और ऑयल भी सेपरेट हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इन टमाटरों को रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो जब टमाटर पूरी तरह से ठंडे हो जाएंगे तो इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। और अब इस चटनी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें कुछ और मसाले ऐड करेंगे। तो आधा टीस्पून इसमें काला नमक ऐड करेंगे, आधा टीस्पून भुने कुटे ज़ीरे का पाउडर, आधा टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे। और अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज को फाइन चॉप करके इसमें ऐड करेंगे और साथ ही आधा खीरा हम फाइन चॉप करके इसमें ऐड करेंगे और तीन से चार हरी मिर्च को भी फाइन चॉप करके इसमें ऐड करेंगे। हरी मिर्च का इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही टेस्टी हरी मिर्च से ये चटनी लगती है। तो आप इसमें हरी मिर्च अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी इसमें ऐड करेंगे और अगर आपके पास पुदीना हो तो आप इसमें पुदीना भी ज़रूर डालिएगा। पुदीने से भी ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अब हम इसमें आधे नींबू का रस ऐड करेंगे। नींबू के रस का खट्टा फ्लेवर इस चटनी में बहुत ही टेस्टी लगता है। और अब हम इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो ये देखिए हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त टमाटर की चटनी बनकर तैयार है। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही टेस्टी ये चटनी बनकर तैयार होती है। आप इस चटनी को रोटी, पराठा, पूरी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी ये लगती है। तो आप इस टेस्टी और डिलीशियस टमाटर की चटनी की रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको टमाटर की चटनी की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।